तो अब उस घर को जब दिया तो वैसी हमको अपना घर जो बनाना इसी रसुले खुदा से एक मता लोगों ने का या रसुल आदमी जो है वो बहुत अच्छा मुसल्मान है बड़ा अच्छा है था अब पता नहीं क्या करता था उसके मुझे कोई तफिल किताब में नहीं मिली कि नमास पढ़ता था कि रोजा रखता था कि वहाज करता था कि सच्दे करता था कि जकार क्या इसका मुझे कुछ पता नहीं लेकित कितना है कि परगमबर ने एक मतादमी नजर उठाए तकर कि क्या करा तुम लोग वाने ताकि फ़ना आदमी बड़ अच्छा मुसल्मान है बड़ अच्छा मुमीन जो लफ इस्तेमाल के मतलग ये कि बहराइल इसलाम की पहर हिं करने वाले हम बड़ अच्छा है सब लोगोंने का इतनी अच्छा था कि रसूल की बज में बैठने वाले उसकी तारीक कर रहे थे पर आदी बड़े मुत्यकी हैं, आके नमाज पर रहे हैं, एक गंटा पहले से दो गंटे के पार जा रहे हैं, अरे बड़े परेज गा रहे हैं, कोई मजलिस मासूम में नागई नहीं करते हैं, आज जाने हैं, शब हर मजलिस में आते हैं, अच्छा, तो समाले साथ कभी मजलिस में दिखाएते हैं, एक बड़े अच्छे मुमिन हैं, यह कमाल, बहुत मुमिन है, कुरान पढ़ रहे हैं, बहुत अच्छा कुरान, क्या द्वा देखी, क्या हुंदा, सब करत हैं, वालों का घर में बेवी इंतदार कर रहे हैं, यह तीम बजी रात में पहुंच र पहले अपनी फैमिली को मेटेंड करना लाजिना आदमी ते इसी को हमने संदे इसलिए हमारे दर्मियान में अफ्तलाफात है और उसके बाद लोग भाना भी करते हैं मौलाना को ताकि अपने हाथ में ले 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 इसलिए फॉर्म करें हमारे बीवी मस्जिद में आने से मना करत हम मस्जिद आते हैं बीवन जाती है मूँ बन जाता है उसका ताकि मौलाना समझें यह बड़े नमाज भी है तो मैं करता हूं अगर बीवी के मूँ बनता है तो गर में नमाज पढ़ लिए आप दोनों खुश रहेंगे तो बच्चे पुद नमाजी बन जाएंगे तो अब अच्छा मुसलमान वह है तो अच्छा मुसलमान है तो अपने अहलो अयाल के लिए अच्छा है मुसलमान कोई मयार नहीं अच्छा मुसलमान होने का अपने अहलो अयाल के लिए अच्छा है और तुम लोगों में सबसे अच्छा अच्छा अपने अहलो अयाल के लिए मैं हूं क्या कोई पलट के यह न कहे दे कि मतलब ही कि जब मैं आया हूं तो अपने अहलो अयाल के लि आप सोचे कि जो आइसा रसूल होगा, जो काइनात में सबसे अच्छा अपनी फैमिली के खिया लखने वाला होगा, अब उसके साथ कोई निबाह न कर सके तो कैसी आउरस होगा। उसकी एक वज़ा यह है कि हम जो हैं वो बहुत लंबा चोड़ा मोग हुए है, हमारे अंदर यह है कि एक तो हम किसी कानून के इडाप नहीं करते हैं, मसल मशूर में महबत और जंग दोनों में कानून नहीं है, मसल मशूर है कोई ऐसा अधिस कुरान में ऐसा कोई यह कुफी क महबत और जंग में कोई कानून नहीं होता, यानि महबत करें तो कोई कानून नहीं है, और जंग हो तो कोई कानून नहीं है, एक मसल मशूर है, तो पहले महबत में कानून घर का तूटता है, पहले महबत में घर कानून तूटता है, जब महबत की love marriage की या या शादी की तो घर गई आँन हो जाता है, अरदर केहिंदर तोल पोड बाफ बेटे से नाराज, मियां बीवी से नाराज, भी या से नाराज, सब किसा बेटु कुई आदमि की बेर कम कमाई लेकर उसको घर में आने के बाद सुकून मिलना चाहिए आगनी को, उसको घर में सबसे बड़ा इंसान का, इसलिए शादी करने के लिए इस्षर्थ रखी गई है, वो सूरत शकल की नहीं रखी गई है, कि बशूरत हो, एक लफ्ज पुरान में रखा, एक लफ्ज एक मौजू और इसके अंदर लेकिन वो मसलिएत मन जाता है, इसे किसी भी और बयान करोंगा, लेकर एक लफ्ज इतना खुशूरत खुरान में रखा है, और हदीस में रखा है, कि उससे बड़ा कोई लफ्ज, कोई फिलास्फर, कोई माहिर महीं ला सकता, कि बीवी कैसी ला न जाओ, तो तुम्हाँ दिल को सुकॉन मिल जाए, लफज स्कॉन इस्तांमाँ किया है, और है हदीस में, सक कनने कल्किं, सुकॉन किसे कहते है, जा Yak कोई आराम नहीं, सुकॉन माने θेरना, हरक्त से थेर जाना, tu कहते है ठेर जाने को, इसलिए मिस्कीन का जाता है, मिस्कीन जब आदमी के ख्यालात की रह को कही रुखना नहों तो उसे टेंशन का जाता है जब तुम उसके पास जाओ उस और पास तो तुमा को सुकून मिल जाए, ठेरा मिल जाए हमज नहीं के नहीं, ऐसी और लाना चाहिए, यहां क्या सब देखते यही नहीं देखते और हर वो चीज देखते हैं जो सुकून को डिस्टरब करती है, यह कमाल है, दौलत होनी चाहिए, जैज होना चाहिए, सब सुकून को डिस्टरब करने वाली चीज़, आइसा नहीं क्या पूसराज़गी, यह है, तो मेरा मतलब यह था है, घर में जो खराबियां यह क्यों है, कि हमने कोश खानून नहीं रखा है, ना मुहबबत के खानून, ना जंग के खानून, अगर लडाई हो गई, तो बेटे को इसका ख्याल नहीं, कि बाप से बात कर रहे हैं कि नहीं, और बाप की भी गल्ती है, उनको भी इसका ख्याल नहीं है, कि शबकत कैसे करनी चाहिए, बाप की तोनों तरफ से, शबकत मुहबत कैसे करनी चाहिए बढ़ों के साथ, अभार जिगा घुसे रहते हैं बहुत से बाप, है ना, कि बहु ये क्यों कर रही है, ये क्यों कर रहा है, तुमने ये क्यों कियों कियों आए, दोपहर क्यों आए, हर वकत बीबी के साथ क्यों आप बड़े होगे अपने किजारें बैठिये, अभी के बीजी हर वकत क्या सोगते हैं, घुसे रहने की, तो उनकी विजन्द की रहती है, जवानों की जवानों की जवानों का डेल नहीं करते, तो सब मिलके कोई कानून नहीं रह गया है, ना शरीयत के कानून, ना दुनिया क कानून, तो जब तक आप किसी चीज के लिए कानून नहीं इडाब करेंगे, डिस्टर्वेंस रहेगा, चाईसे मुलक का कानून होता है, वजजी घर का भी कानून होता है, तो अगर आप अंदर कोई कानून रखें, आप कानून बयान करने को तो मुख़ा नहीं इस वकत, क कि आप ये देखें के शरीयत में क्या कहा है, बीजी खत्माद, मा अपनी जगाए, बीजी अपनी जगाए, बेहन अपनी जगाए, दोस्त अपनी जगाए से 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 अब रोज दावत करें, घर में चहल पहल का महाव रदाव दोस्त को बुला लेजिए, प्रजाना बिर्यानी मुरुगा पुलाओ ये, वो मीठा सपुए है, पचीस दिस, पचीस दिन तक पचीस जिश पकवाई और पका सथी है, सास ससुर के लिए एक जिश पकाना उसके जाता है, पर खेर ये तो हमारे महावित में बीच में जिबात करें करी कि अपनी आदत और फितर के मिज़ा में कह दिया, ये है तो अब हम ये सोचे ने करने देजिए अगर शादी किये तो इसको कोई खानू शजीद ने रखता है, आप उसके हख अदा करीए, वो आप ही ह होता है कि अब हमारे के एक महल और है, अगर जरा सा तुर उसके बाद सबसे बढ़ी चीज़ी दुश्मन के वह शक होती है, अगर शोहर देर लगाता है, चाहे काम के लिए, तो बजाए उसके सही चीज़ की तरह और अवरत के दिमाग जाए, वह शक करने लगती है, अब अ अग से देखो उस पामल को, शवर ने कह दिया, कि हम गया कि इतने जाब के लिए, अब जाए कुछ भी कर रहा हूँ, हमसे क्या मत्दब, बीवी को आप घर में छोड़ क्या कर सकते है, आप से क्या मतलब के बीवी क्या है, आप तो देखें, और अपने जिम्मेदारी अदा करें, दोनों आप में उसके लवाब आप से कोई मतलब नहीं, अब कुछ काम अल्ला पर भी तो छोड़ना चाहिए, अगर शवर खुदा ना वास्ता गलत रास्ते बजा रहा था, हमको बीवी के हैसे से कानून के मताइब भी, और क्या नामे शरीयत के मताइब भी, शवर ब कानून के साथ, अगर लोग हमारी के क्या है, अब यहीं सोचते हैं कि इसके पीछे कुछ होगा, तो जो शक्त में दिमाग दोड़ता है, उससे ख्यास के जाहिरी कानून देखाना चाहिए बस, वो छोड़ी, अगर वो घलत है तो अल्ला उसको देगा, बीवी घलत है, वो जाने आपसे क्या मतलब से, तो हम लोग जो नहीं देखते उसी पर बहस करते रहते हैं, यह शैतान के सचे बड़ा धोका होता है, इसलिए हम अगर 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 अपनी जिंदगी बनाए तो बे खानून के मताबिक अगर ए जूसरे का खियार रखे तो कभी भी जगला और फ अगर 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 हमी नर्म पर दे आएंगे तो सब मबना पर आऊ गया है, मौलाना इस्तखारा देख दे लगजी की फला दे शादी कर दे, मौलाना साब जो उठे इस्तखारा कर दिया, हाँ बहुत, माशा अलला आयत तो यह निकली है, यूसुफ जुलेखा के उपर नही पर चले आ रहा है, आप तो उम्हत बड़ी इतनी उम्हत शादी के ऐसी आयत मिकली है, मेरी राजटा पर दे आप दी बहुत दूची बात है, माशा अलला अलला मुबारक चले जाए, समझे आप, अगर मना आ गया तो मौला मना आ गया अगर इस्तखारा, तब तो अगर अगर जाए कर ले जा अची तो, किसमें गाता इस्तखारा करें परिशादी यह ले जाओं, ऐसी हाद पर खेरी तो अलग बात, और ने क्या बहुत अच्छा, जि मेरा मौदूब 27 में, वाह मौला मौला मौला, क्या आए तिली, जा आजए मौला ना क्या पता है, वो लड़ मौला इस्तखारा कर दीजे, अगर आज आएगा तो ठीक है, और नहीं आएगा, तो कोई बात ने, लड़का भी इस पर आजए, मौला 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 ने इस्तखारा किया, उसके बात आयत में की लिए, जनाब एक दू लड़की आ थी और सब पानी की चेते, कुर्ण के परान में आये थी, अदर दूषवायत के लड़का पानी भर लुड़की कोई के उपर, जनाए मूसा अगया, उसके मदद कर दिया, और उसके बास बोती गई गया, उसके बात शादी को, अरे बहुत उंदास साब घी तो आये थी, अप मैरेच के लिए तिलिए आया थी, आ कर दू边 को पूरे जृतने हैं सब्रेवर्पाक उसके अंदर निए उसका पूराइए नाचम! जाने भुआ है। वड़ले नाचंगाना। यह झाना जतना है उसकّंग कोले उसका करण है। और हराम काम पूरे के पूरे घरिवाए, जो आल्लाने कहा है, वो बास यानि लिकासे फाइस बीर, अगर आप हदीश हुआ को इसके हथ नहीं कर रहा हूं, एक बात मेजार में लिकान फ् Competition फोन्त Indigenous al-qn. भनाव अशद्व मेन जिना यह तो है कि न मुधलाँ में वुक्त पशा कराड होती है अब चलेखे सारा हराम हो आप हराम अपर फाला मुलान न सुद्ध ऩायateg करें नहीं साथ क्या च्छहनी लगवें इस्तकारपने अब पत्रूखन च्छहना हो आपेAyuda तो मोलान न पत्रूद इसे था आप मनुंत मृप्ड़ान है तो नमुसत आती है गुना की दुनिया में भी और आखरत में लिए तो जो अल्ला ने कहा है आप वो हराम और को छोड़िये और वाजिब को अपराइए ताकि आप शरही जिद्दगी अपने पूरी गुजारने के आदिपने इतुड़ी के ठीशन चला आप पस्ते बार से तो लड़के मसाइल देखकर के हमारी क्या जिम्मेदारी खुदा की तरफ से मिया की बीवी के लिए बनती है और बात की लड़के के लिए क्या जिम्मेदारी बनती है क्या बताया अमरीका बहुत से लोग आ रहा है अमरीका आके बहुत पश्टा रहे हैं हमारे आप यहां के प होुख यहां आपने हंसा निकल गया तो परेषान मॉलाना के पास आ पास है मॉलाना कौन हो तो जादू मंतर को है लिए तसाल की बीसाल के खरागर बड़के का आपके कदा से लिए मौना भी पांटी मंता तो नहीं है, मौना छू देंगे तो, तो बहरां तो, और मैं अक्सर यहां पर जिम्ना कहता हूं, पर क्या मौला न सब, तावीश दे दीजिए अब, अब मुहबबत कर रहा है, क्या पताएं, अमरिकन लगी से मुहबबत कर लिए, अब फच्छी बात ह जान चली जाए चाहिए, किसी आदमी के खांदान की उजट बन जाए, कितना इंसान अपनी अना के अंदर वो है, खांदान की उजट चली जाएगी, तो पहले से, जब तक पहले से कंट्रोल नहीं करेंगे आप, तब तक जब हाथ से निकल जाएगा, तो यह चुब कोई काम नहीं आ सकता है, समझ रहे हैं कि नहीं, तो आपने उस उपर तो सिखाए जगे तो आप बचे कुछ अरे हलाल के काम करें हराम से बची तब पर कट होगी है, कौन है, अरे खुद जो लोग कमा रहे हैं, जितने लोगों ने यहां पुरान पड़ा है, मैं साफ कर रह और देखें, सारे गुना उसी से, बीवी बच्चे अच्छे नहीं है, घर में सुकुन नहीं मिलना है, शराब पीने लगी है, देखें, फैमिली लाए तो हो, पर शराब को अन्मी थोड़ी पीता है, सुकुन और चैन की तलाश में पीता है शराब, मज़ा पुरी आता है, हलब जलती है, लोग यही कहते हैं, बहरा हुआ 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 कारलामा बेखुदी बस अब पी चले क्यों चैन की तलाश में रात को चले जा रहा हूं चैन की तलाश में आदमी जब फैनले हो चैन की तलाश में लोग रहे जाए हैं और अगर कुछ नहीं पी सकते कुछ नहीं कर सकते तो सबसे अच्छा यह है कि लीडर बन जाओ तो यह सबसे बड़ी चिजी के आदमी तरा पी रहा है, बहार जा रहा है, घबरा आ रहा है, घल्टियां कर रहा है, चैन की तो लाएं, उसे चैन मिल जाते हैं, एक फैंदी लाएं सब कर रहा है, तो कानूने शरीयत को आप बच्चों को बठाएं, और उसमें किसी तसिम के र जाते हैं, जाते हैं, उसमें बेजने हैं, लेकिन इसके लिए कोई तयार नहीं है, एक बुरा फलसफा है, यह थोड़ीए कि बच्चों, यहां के बनावस चाहते हैं, बस मौलाना तरो इसी बात बदाते होंगे, उसे कोई हल नहीं निकलने का है, सबसे पहले हर इंसान जित अगर बीजी कोई बाते हैं, तो उसके बात मौला जिम्मेदा आले नहीं, तो उसी बीजी के बिशावार से भी कहना चाहिए, या आप हमसे इस इस जज़़ा मुतालबान नहीं कर सकते हैं, तो कोई बताई नमाज हो ज़ज़ा, कोई खानून नी शरीयर किसी को मालूम है, क प्रिवी से माफ करा लेंगे मेहर दो, उसके बाद चलिए है हम तो बहुत है, जनाब सप्गेदा कहा महर रखेंगे, जनाब शेदा नहीं कहा है कि हमारा महर रखो, उन्हेंने कहा है कि तुम हमारे मानने वाले हो, इसे बिल्णे के अच्छी तरह, खुश और खुर्रम होके, ठीक से रहो ये держी ये काया है कि इतना पर महीर रखो अरे अगर अगर ँमेर रखना है कि पहले हमारी प्राइली करके ऐसे हो जाओ तुером उसके बाद रखो महर हमारा रखो गे गे बाद मी हमाल उसरा होगा तो फिर तो क्लाइश प्रेदा होग सिरो जो कर रहे हैं इसके मुक्तसर यह है कि इस जिन्दगी के लिए आप पूरा एक खागा नया कर्टीब देना पड़े जा पूरे मौशले को तब जाका ऐसा हो सकता है कि हम यह नहीं से रोजाना आदमी में इतलाप और यह और वो और बाप बेटे में दूरी बेटे बाप में द कोशिष यह कीजा से प्रेशन अच्छा है एक वखवा है तलाप से पहले कि रहा दूने मुहबबत पैदा हो जाए अब एक गुना हर गुना एक दूसरे से मिला हुआ अब उसके बाद दूसरे को जलीर करने को उसमें लगे आरे हर चीज के रह अच्छी निकालने चाहिए को मिलाना पसंद है जनाब आदम और हुबा को जिस परिश्टे ने बता दिया था अल्ला को बहुत बूसरा है इसके उसके माफ करने अल्ला मिला तो रहा है जब रिसूल उख़ा वहां गया कि मिराज में तो वहां देखा कि एक परिश्टा आधा बरस का बना हुआ है और आ ये जो फरिश्टा है क्या दुआ कर रहा है और ये क्या है कि आधा बर्फ का है और आधा आग का है तो का तो जब परिखंबर या जिबिल से कुछा बैरा देखा तो वह दूआ क्या कर रहा था या मुअलिफ स्हल्जवन नार अलिफ बैन अबाद का सालहीं है आध और बर्फ को एक जगा जमा करने वाले अपने साले बन्नों को एक जगा जमा करके रखना में अखिला मिला चाहिए इसलिए दूआ की जाते है रब्बे जिद्ने इल्मन परवतिगार इल्म को बढ़ा लेकिन साथ में इभी काया थे खाले इल्म काफी निया होगा जटक कि सालह लोग इक दूसरे से मिलेंगे रब्बे इल्मन वाल इतनी विस सालहीन परवद्गार इल्म को बढ़ा मेरे और साथ मुझ को सालहीन से मिला भी जे तो आप ने बेटे मोटों को नज़र रखी को इ आप नज़र डापने श्रहिए एतिबार से जा रहे हैंगा अगर अगर ऐसे छूट गए नड़का अलग होगी तो दुन्या में नफसान होगा आखरत में अखसान होगा अगर आप घर में शरीयत प्या चानून नाफिश करने पे छूड़ गए तो अकिस की चीज दुनिया आँपनेुपर नहीं रगता है आद्मी दुन्या को आखिर है तो आद्मी आखिरत के लिए विल्हागा। परवदिगार के एक अजीब निजाम में को दुनिया भी अता कर रेता है, इतनी वाली प्रिशाम होने है, यह अलग बात है कि उसे खुछ दुनिया से इतनी मुहबद नहीं होती, जैसे आप गेही से बहुत मुहबद रखें, तो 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 उसकी गिफ्ट की तरफ आपका ध अजीब भी अता की, मुबूलियत भी अता की, मुहबबत भी अता की, उसके बाद आखरत पर उनको भी नहीं मिलना है, इंशालाओ ताला, आपको इस दुनिया में भी एक बीजी छूड़ जाए, इस कोई बात नहीं दूसरी उससे अच्छी मिलेगी, आप आए नहीं है, इ इंशालाओ वही अच्छी हो जाएगी, अच्छी खाली बीवी के बुरी होती है, इससे नहीं करने के बीवी है, बीवी का बुरी होती है, जब से पहले शवहर बुरा होता है, ता बीवी बिगरती है, पहले शवहर बुरा होता है, पहले बीवी बिगरती है, पहले शवहर अपने शोहरियत के शाल नहीं रखता है कि वोई शोहर है और उसको क्या खानूनी इस्लाम क्या खावाई अपनाने चाहिए, जब वो हड़ता है अबरत भी करती है, है यह नहीं, आप सारी शिकार, पूरे मौाशिरे का जागा लेजिए, तो मुक्तसर यह है कि आप अपने जि कुणूर बोल जाए, तो छाड़ो लेको उसके पीशे पहु जाएगा, इसकी परिशान करते हैं जड़ा, उसके वल्ती होना बश्वार, है न, क्या करें लोग बिचार, हम भी माफ इसलिए कर देते हैं, क्योंकि बिचारे लोग इतने जादा हम जदा है कि बीभी से बोल न पहरा है, पहरा है, लेकिन घर के अंदर नहीं से चलते हैं, आप मुहममद अलूम सब करें, इस आख दो अच्छा और हच्छा और बेहतरीन से बेहतरीन लखे, और हमेशा दूआ की कि इस तीसी परवदिगार हमारे जिए, जब बड़ा हो जाए, जब उससे अच्छा मिल ज है, और ये दूआ क्या जिसे, दूआ मकसद भी करो, दूआ रास्ते कि ना करो, दूआ मकसद भी करो, ये तो पैसा तो रास्ता है, जॉब तो रास्ता है, बिस्निस तो रास्ता है, मकसद तो तुम्हारा कुछ और है, वही मैंने का, अगर सब मिल गया, ठीक, अल्लाँ दे तो अपने बीवी बच्चों का बहुत ख्यालत है हमाने कि यह सिख लोग है और उनी देखता रहता हूं और बहुत परक्ती आपता है तो अगर कोई अपने अहलो आयाल का ख्याल नहीं रखेगा तो मौमिन भी होगा तो हम उसे इस दुनिया में बरबाद करेंगे मौमिन इस दुनिया के बात है महां मौमिन को जो मिले का देखा जिए वहां के बात तो अलग है अम मैं इस मौदू पर वीडियो पर दा है आप मौदू दे रहा हूं इसके बार जब पढ़ू है कल तो बताओंगा कि इसलामी वा मजब इसका जो आखिरत नहीं बताता सिर्फ आखिरत को सोचने की कोई जरूवत नहीं है कि कल बताओं आधा मौदू छोन लाओं सिर्फ दुनिया कोची बात तभी बात तभी हो जाने कल मैं इसी पर चलो जिमा शब बखेर पढ़ूँगा कि आखिरत को मत सोची तिर्फ दुनिया कोची इस बात तो पर अगर काफिर भ इतने खुफूरत खुफूरत लोग साब कमाल है ऐसी बस्वूरत खाली बीविववश नजर तो अँठा आखिर बाहर निकलते हैं पैसा तो नहीं है एंगर जूर नहीं बोल सकते हैं हमें दिखाई नहीं दे रहा है कोई दौः पढ़ लिये कि हम दिवान पर जात पन आय कोई दुआ पढ़ ली डाउन्टान में जा रहे हैं तो कोई दिखाई नहीं हमारे पास कोई दुआ नहीं किसी मौलाना के पाथ हो तो मेरा देन तो महुती स्पार्फ करता रहता है तो जिदा नदर उठती है देखती जरूर है वी तो अल्ला कर शुकर चश्मे की भी नोगत नहीं आए इसली को जादा साफ ही दिखाई देता है मतला मुट्वा भाई चश्मे मद्लूर घवलाब के तो कह रहे हैं कि बढ़ा तो ऑफ एसा है कि उन लोगों में ऐसा है कि उनों फैमिली तो बड़ा क्या जैसे भी निया फिर्मिले में लेकिन साथ रहते हैं साथ रखत जान Disco वारे, ऐसे को फाना खरा कुछा भी, जान विशार में व Templert फानी लिए को कैसे मिशाण भी भूत,ने का रहती है लिए ने हहा कि प्रोट रड़ सिवर्जा किला माया कि जाद है कि कि आपने आना के छाल टो लिए सब करने लिद्स को लोट प्रह parle है कि प्रॉट कर रहा है ता संद hon起 बेज को सब्सक्वाय अब कर लेखे और स्ट 9 कि दिन भी बच्चों से मिलते की नहीं है? Weekend Weekend, हाँ, जिया साथ खालत ने, end को तो मुझे पता नहीं, वीक कालवक्ता मालूं है वीक हो गया सब यहां की सिस्टम में पता रहा Weekend नहीं, पावर end है पावर end है, वीक हो गया सब हाँ, एक दिन वीकेंड में मैंने थीक है 24 घंटे में से वक्त नकालना चाहिए बीवच्चों के लिए अल्ला ने रात आदमी के आराम के लिए रखे आराम के लिए रखे आप जिससे आराम विले हो काम करें तो आप आखिर इस दिनमेगी में कमाने के एक मलजब तक के आद वो निजाम जब तक वही मैंने का एक इनला को जिसके इसके ख़त करना है कि जब तक आदमी मकसद पेशे नजब नहीं रखेगा रास्ता आपको जूरू पे इतना पैसा कमाने आदे पाद है रास्ता नहीं मकसद आयल वयाल कर गे इनके इतनी ताकी दे इतनी ताकी दे के अधिन अगर हदीशे पहुआँ त आपको रोमें ख़ड़े हो जाएंगी असमें आप पैसा कमाने के इसके मजबूरी बिएक इसकी किसी इनी जॉब है वो तसमें आखा प्रफड़े जी इसाट अब जाएंगे वैसी वह अनने का मुद्ध के मतलब करने हैं भूआ जोग अपनी जाइसे आप जॉब कर रहे हैं तो जैसे आप जॉब कर रहे हैं कि एक नट लेट हो जाएंगे वैसी वह हमने का मुखबत के मतलब यह नहीं कि जो चाहे करें न करें मुखबत के मतलब इसको भी अल्ला के तरफ से एक जाब समझने इसके लिए अवकाद मुखबत के लिए बच्छों का हक अदा करने के लिए आखित एक जाब उसको बीजी की बुराएं तो नहीं कर सकती यह बीजी यह बंग रहा है और यह बंग रहा है तो हो जाएगा अदा कर रहा है आप तो उसके पासे अल्ला यह कहता है कि अब अगर तुम्हें कोई और परिशान करती तो तो तुम्हें लिए तलाख रख रख रहे तो छुटी वह नहीं को अल्ला ने काया कि जिन लों की फर्याद नहीं सुनें वह भी लोग है तो जो लोग अपनी बीज अब जाब कर रहे हैं मालूम अलंगी ड्राइव ठीक है और खोई बात नहीं हम दो डोग साथ चले आते हैं इसे आप राख लोग साथ काम करते हैं मैंने वो प्लेन के अंदर देखा लोगों को साथ जो लोग बिजनेस क्लास में बैठते हैं उसने साथ टेप भी रखते हैं अब गोर करें जिन्दगी के दोनों गोर करें निया बीवी की रिसोचाश है निया बीवी के बात करें निया बीवी के तालुकात कराव हैं बाप बेटों को भी तालुकात कराव हैं अचकल उस पर जोर रही हैं आगे नहीं मा बेटी की भी तालुकात बाप बेटी की भी त तो बैरा राद रूस के दा मुक्तसर यह कि उस कावानी को हमने अपकी ठीटने घर में कितनी आपने किताबे जो इतनी किताबें दुन्या में अहलोयाल के जिन्दगी परिजी लेनी है हमारी घर में कितनी हमें सोचा हो कि हम इसे पढ़ सकते हैं हम चले जा रहे हैं आप लिकान पोर्ट के अंदर उन्टे को वहां जाके हम ऐसी बात है करना कभी इनी सोचते हैं किसी के पाल जाके शरीजी जिन्दे हो भी कब जाते हैं को और बहुत दिन के बाद बैरा रादी तो इतना लंबा मुदू नहीं किती दिन मुकाफिय है जारोगी कि हम इती जल्दी आपको संधा सकें लिकिन हत्तर इम्कान उसके अंदर पर दूसरी बात इसमें एक बात और मैं आप से बयान कर दो कि जो घरों का तजर्बाई यह है जिबने शवहन है वो बीवी सो छोट छोटी बातों को बहस करते कि बहुत किसे जाये तो मैंने बड़ाल किया है अरे छोटी छोटी बात बीवी करिए लेंगे तो आपको है हम बोलेंगे वह कर आए यह मकान लेटुदूरेखने ही, इस लिए इसलिए कब बाहर दुर्सी मसरोषियात है उन लोगे जी इनदके में दोानी पर पहले हैं, वरके सी driving दॉल्सी मसरूष्यात हैं उन लोगे, जिन गार में रहे हूं, तो उसके लिए घरी सबकुछ होता है 150 फिलियात जया जकि और आउरत जडानी मच्जों पर ऑज़र की जियनने कर긴े बाद से लोगे कि जिन्द को अगए चुछ सक्राम जे ना की? जो सरकमाटांसे से जिए जाए, वो ताकच पूरता है, जो हालाद के जीए जाए वो ताकच पूरता है, हालाद का मुकालगा जो जिएकना सबर करेगा वो तना बड़ा दाकच पूर हो गए यहां। तो बहुत है इतना नंबा चुड़ा मैं इतनी जर्सी ये सोच रहा था कि कौन सा एक ऐसी दूआ भी बताता चुरू जो आपके आलो आयाल खेलिए ज्यादा मुफीर हो तो अभी तक का ऐसी नजमा कोई नहीं आ रहे थी मैं तख्री लग भी कर दी बैरा लेकित इसलिए कि वहीं बात हुए तो दूआ हैं बता दूआ का दूआ जो वाजिब प्रहने की पहले वाजिब नमास को खुद देवी घर वाले वाजबात को पूरा करें कितने आप रोजा महिरत पादे उसका कफारा और इसके लावा अब जिनको तलाशे पुरान की एक आयत वो प बिल में किसी कारेखेर की तलाश होगी और उसकारेखेर अंदर से कोई अच्छा काम करना चाहेंगे तो इस आयत की परकत यह है कि अल्ला उनके लिए रास्ते मौया करते गए इंशाथ है यह जो फात्रस समावाते वाल अर्स अंता वली फिक दुनिया वाल आफरा इनी टु अधर मज़िद बनाना चाहती है यह बना चाहती है लो को भी बना इनी रास्ते फराहम कर देगा एक दूसरी बात यह है कि सब काम तौफिख अलाही पर मुनसिर है और जोहर का नाफिल अगर आज दो रकाद भी पढ़ ले तो जोहर के नाफिले की खुसियत यह है जो रका अगर ले फाइदा निखाए इसका यह इसका यह इसका इसका मसलिल अशा की नाफिला जो बैट के पढ़ जाती उसका फाइदा यह आदमी गरोजी में बर्कत होती है इसका आदमी की तौफिखात इलाही में जाथ्पी होती है परौदिगारा महमद आलिम्हुम्द के वार्त है इस जिन घंड़ों के इंदर अहल आयाल गिलिए तो इसलिए पढ़ने इस तिहाद इतिफाख उताफ एफर्मा जोजात इसका इसमारे निमेन महभबत लिए इधाफ़ा इसका इसलिए हमारे बचेनों को महबत ने दौश मुहारी चाहना नहों करना हम झालन नहें यहाला मुहारी माप्रा भार व्हुर्णों कि अभ्यूद्व प्ड경 Cake अियुद धॉ fossil नाउक्य आल फिरा छाहन यहाल कि अन्याजर भी ड्येखते को से गवानेř मुहारी मुहारी बारं ते आम वाले का अड़्या गराव उन्हादा विपाइढ पल्बॉष भुट्ठाय एल्स फिल्हा यहांद शल्त हुश्बॉष एल्स भार्भाइब रसमारिख स्॑ष एल्से घजार्भा जर्जम एल्हांदिया वाल्या व्रो डिंडर्मा श्राहिव एल्हांद एल्हु एल्ह कर दिए कर दो दो कर दो, जो आती है क्यास वर नहीं कर दोटी कि शुट्टे पर एक भी आती।